Bina Maida और corn floor ke banae veg manchurian. तो उसके लिए आपको veg manchurian मसाला ले लेना होगा, कैप्सिकम, कैब कैबेज, गोभी ले ली है, प्याज ले लिए हैं चार पाँच, एक गार्लिक ले लिया है, अदरक का टुकड़ा ले लिया है और गाजर ले ली है और ले लिया है मैगी मसाला और बेसन। तो आइए बन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने जो बंद गोभी थी उसके बाहरी हिस्से को काट लिया है। और हाँ, सबसे पहले तो मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगी, hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ veg manchurian और उसकी रेसिपी मैंने सोचा आइए आप लोग से शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले आपने देखा जैसे कि मैंने पत्ते गोभी के ऊपरी हिस्से को सारा काट लिया, क्योंकि इसमें जितने सारे वो होते हैं तो उसको कसने में, यानी आपको जब आप उसको चॉप करते हो तो उसको करने में बहुत ही दिक्कत आती है। तो इसी तरीके से मैंने इसको हाफ़ कट करके पूरा इसको मैंने अच्छे से घिस लिया है। आप इसको चॉपिंग मशीन है अगर आपके साथ पास, आप उससे भी चॉप कर सकते हैं। किसी को गोभी ज़्यादा पसंद होती है तो वो गोभी ज़्यादा डालता है, बट मैंने बंदा ज़्यादा डाला है क्योंकि मुझे बंदा गोभी बहुत पसंद है मेरे घर में सबको। और मैंने इसमें हाफ़ कैरेट मतलब उसमें अच्छे से घिस लिया है। अकॉर्डिंग टू आपके यहाँ कितने लोग हैं उसके अकॉर्डिंग क्वांटिटी आप ले सकते हैं। अगर आप पाँच से छः लोग के लिए बना रहे हैं तो इतनी मटेरियल आपके लिए काफ़ी है। और ये देखिए मैंने हाफ़ गोभी ले ली है। एक्चुअली मैंने इसकी हाफ़ की भी हाफ़ डाली थी क्योंकि मेरा बंधा जो था, बंद गोभी जो थी वो ज़्यादा हो गई थी, तो मैंने कहा ऐसा ना हो बहुत ज़्यादा बन जाए, तो उसी के अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। बट अगर आपके यहाँ ज़्यादा लोग हैं तो आप और भी इसमें सब्जी वेजिटेबल्स मतलब बढ़ा सकते हैं। और दो मैंने ऑनियन जो है देखा, आपने देखा होगा उसमें वीडियो में मैंने दो ऑनियन भी अच्छे से छील के रख लिए हैं। आ, इसमें मैंने तो काट के डाला है, चॉप करके बहुत छोटा छोटा काट के डाला था, बट अगर आप चाहें तो इसको भी अच्छे से ग्राइंड कर सकते हैं, घिस सकते हैं। घिसने से आपकी वो जो है आ, अच्छे से जो बॉल्स बनती हैं मंचूरियन की वो बन जाएंगी। तो इसी तरीके से देखिए मैंने बंद गोभी, गाजर और सबको अच्छे से कर लिया है। जो एक्स्ट्रा पार्ट थे, जैसे बड़े बड़े पत्ते होते हैं जो नहीं अच्छे से घिसते हैं, उनको मैंने निकाल दिया था। बाकी जो सही जो बहुत सॉफ्ट थे उनको मैंने कुछ छोटा छोटा एकदम चॉप करके डाल दिया था। और अब मैंने इसमें ऑनियन मैंने इसमें बहुत छोटा छोटा चॉप किया है। ऑनियन के बाद मैं इसमें अदरक का टुकड़ा डालूँगी और अदरक का टुकड़ा मैंने जो है इसमें इसको अच्छे से घिस लिया था। और कुछ ऐसा छः से सात या आप इससे थोड़ा सा ज़्यादा भी सात आठ कम से कम लहसुन की कलियाँ, उनको आप छोटा छोटा एकदम से चॉप करके डाल सकते हैं या आप इसी की मशीन से किस घिस भी सकते हैं। इससे क्या होता है, इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और फिर कुछ अच्छे से कुछ स्पाइसेस मिलाने के बाद इसकी बॉल्स बनके रेडी हो जाती हैं। और जैसे कि आप इसमें मैदा भी डाल सकते हैं, मैदा या कॉर्नफ्लोर भी डाल सकते हैं, बट अगर आपके घर में अवेलेबल नहीं है तो आप घर का, क्योंकि बेसन ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सभी लोगों के यहाँ होता है तो आप इसको बेसन में मिला के बना सकते हैं। तो जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग बोला था तो वही मैं बता रही हूँ कि इसमें मैंने बेसन ऐड किया है तो बाकी सारी चीज़ें मेरी इसमें ऐड हो गई थी। ये देखिए मैं अदरक, जैसे मैंने बताया कि मैंने अदरक का टुकड़ा इसमें हाफ़, जैसे अदरक एक होती है, इसका एक टुकड़ा मतलब आपने इसको अच्छे से इसमें घिस लिया। इससे जो है ना इसका जो जो टेस्ट होता है ना वो थोड़ा स्पाइसी आ जाता है, वो बहुत अच्छा लगता है। और गाइस सच में मैं तुम्हें बता रही हूँ क्योंकि जो आप corn floor से वगैरह से बनाते हैं उससे भी अच्छा बनता है। बट एक बार बेसन डाल के ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा बनता है। बॉल्स जो होती है बहुत सॉफ्ट बनी थी, बहुत ही अच्छी बनी थी बॉल्स। और ये देखिए फिर लहसुन मैंने लिया, लहसुन को पहले मैंने छील, चाकू से छील लिया था और सारी कलियों के में कलियों उसकी छोटी छोटी जो लहसुन की कलियाँ थी वो काफ़ी छोटी थी। तो मैंने जो ये अदरक कसने वाला जो आता है कस, उससे मैंने इसको घिसा था क्योंकि वो जो वो थोड़ा वो काफ़ी बड़ा पड़ रहा था। तो मैंने उससे, आप इसको अगर आपके पास चॉपिंग मशीन है तो आप उससे भी सब कर सकते हैं, उससे तो बहुत आराम से हो सकता है। इसमें आप हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। हरी मिर्ची को भी बहुत छोटा छोटा बारीक काट के डाल दीजिएगा, बट मैंने नहीं डाला था क्योंकि बच्चे भी खाने वाले थे, तो इसीलिए मैंने हरी मिर्ची स्किप करी थी, बट आप डाल सकते हैं। और फिर मैंने इसमें सारा मतलब सारी इसके बाद मैंने स्पाइस डाले, फिर मैंने डाला इसमें मैगी मसाला। मैगी मसाला ऑप्शनल है, आप चाहें तो डाल सकते हैं, बट अगर आपके घर में अवेलेबल नहीं है तो आप ऐसे नॉर्मल मसाले भी डाल सकते हैं। फिर मैंने इसमें लिया है बेसन, जिस हिसाब से हमारा वेजिटेबल था उस हिसाब से मैंने कम से कम इसमें साढ़े तीन क्या मैंने मैंने एक, एक चम्मच एक्स्ट्रा और मतलब चार साढ़े चार चम्मच मैंने इसमें टेबल स्पून डाला हुआ था। उसके बाद मैंने इसमें रेड चिली पाउडर लिया, थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर लिया और थोड़ा सा मैंने इसमें काली मिर्च पाउडर भी लिया था, यानी ब्लैक पेपर पाउडर। और फिर मैंने इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिया था। बहुत ज़्यादा नमक मत कीजिएगा क्योंकि पनीर जो ग्रेवी आप बनाएंगे उसमें भी आप सॉल्ट ऐड करेंगे तो बहुत थोड़ा हाँ मतलब ठीक ठीक रखिएगा जिससे आपकी बहुत अच्छी से अच्छी लगे खाने में। उसके बाद मैंने सबको अपने मतलब अच्छे से हाथों हाथों से पूरा अच्छे से मैंने मिला लिया है। और बेसन मैंने इतना ऐड किया था इससे ये बॉल्स बन के रेडी हो जाए। और अब मेरी बॉल्स बन के रेडी हो गई, बॉल्स बन के रेडी रेडी हो गई हैं, बॉल्स बन के सारी रेडी हो चुकी हैं।
और ये
और अब मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है। इसको मैंने मीडियम फ्लेम में ही, ज़्यादा हाई नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा लो नहीं रखना है। और ऐसे सारी बॉल्स को आप अच्छे से इसको डीप फ्राई कर लीजिएगा। और मतलब मीडियम फ्लेम रखिएगा ताकि बॉल्स अंदर से बहुत अच्छे से पक सके, क्योंकि अगर हाई फ्लेम रहेगा तो ये ऊपर से तो पक जाएंगी पर अंदर कच्ची रहेंगी और लो फ्लेम में आपको टाइम बहुत लगेगा। तो आप मीडियम फ्लेम रखिएगा जिससे आपकी बॉल्स अच्छे से पक जाएं। और इस तरीके से जैसे बीच बीच में क्या हो रहा था, जैसे बनाने में जैसे बॉल्स हो जाती तो आप बीच बीच में इसको फिर से सॉफ्टली हाथों से आप बॉल्स बना के और इसमें डाल सकते हैं। और धीरे धीरे गोल्डन ब्राउन होने तक इसको अच्छे से सेक लीजिएगा और बहुत अच्छी क्रिस्पी हो जाती है। अब बारी आती है ग्रेवी के लिए। ग्रेवी के लिए मैंने लिया है ऑनियन, कैरेट, कैप्सिकम, गार्लिक और जिंजर का टुकड़ा, मतलब जिंजर अच्छा सब बिल्कुल एकदम छोटा छोटा चॉप किया हुआ था। और मैंने जो वो मंचूरियन मसाला था, वो मैंने तीन पैकेट लिया था। मैंने मतलब कि सात आठ लोगों के लिए बनाना था तो तीन पैकेट मैंने लिया था, जो छोटे वाले पैकेट आते हैं। तो मैंने तीन पैकेट है, क्योंकि मुझे ग्रेवी थोड़ी सी चाहिए होती है, सबको ग्रेवी इसकी बहुत अच्छी लगती है। फिर जैसे ही उस गैस का फ्लेम हो जाता है, गैस हो जाती है, फिर मैंने इसमें डाल दिया अदरक, उसमें मैंने लहसुन डाल दिया। लहसुन जब तक गोल्डन ब्राउन हो रहा तब तक मैंने फटाफट से उसका जो ग्रेवी का वो जो मस्त था मंचूरियन मसाला, वो मैंने अच्छे से पानी में डाल के अच्छे से घोल बना लिया। और हाँ, थोड़ा इस तरीके से बनाइएगा कि इसमें लम्स ना रह जाए। अगर आप स्पून से नहीं आपका बन रहा है तो अपने अपने हाथों से ही आप इसको अच्छे से बना लें। और इसी तरीके से मैंने वन बाय वन करके सारी चीज़, सारी वेजिटेबल्स डाल के उसको सौटे कर लिया है। हाँ, सबसे पहले मैंने डाला लहसुन, लहसुन के बाद डाला मैंने अदरक, और अदरक के बाद मैं डालूँगी ऑनियन और मतलब आई मीन प्याज और ये और सारी सारी सब्जियाँ जितनी भी डालिएगा बहुत छोटा छोटा काटिएगा, जिससे कि वो बन जो ग्रेवी बन के आती है बहुत ही अच्छी बन के आती है। अगर ज़्यादा बड़ी हो जाती है तो फिर मज़ा नहीं आता। तो एक बार इस तरीके से मेरे मेरे तरीके से आप लोग ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि कैसा जो आपने बनाया तो आपको ये मंचूरियन कैसा लगा। तो इस तरीके से देखिए मैंने अपने हाथों से ही इसकी जो मंचूरियन मसाला था उसका मैंने अच्छे से सारे मतलब तैयार कर लिया था घोल इसका, क्योंकि अगर ऐसे स्पून से करने से ना इसमें लम्स रह जा रहे थे, तो इसीलिए मैंने फिर सारी वेजिटेबल्स डाली। और हाँ, वेजिटेबल्स जब आप पका रहे हो तभी इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिएगा, इससे आपकी वेजिटेबल बहुत जल्दी पकती हैं, बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती हैं। तो क्योंकि बाद में नमक मिलाना ही है तो पहले ही मिला लीजिए। और सॉरी यार, थोड़ा सा कम कैमरा थोड़ा सा टेढ़ा हो गया था तो पता नहीं चला मुझे खुद ही कैसे ये वीडियो मतलब इस तरीके से बन गया। बट I hope I आप लोग समझ रहे होंगे, आपको वीडियो समझ में आ रही होगी किसी तरीके से वेजिटेबल सारी सौटे कर ली थी मैंने। और जैसे ही हल्का सा मतलब पक गया था, और ये देखिए मैंने गोल दिखा, ये मैंने दिखा दिया है इस तरीके से। पाँच से सात मिनट तक आप इसको वो करने पे आपका ये पक जाता है, बट पाँच मिनट तो खैर नहीं पका था। तो मैंने देखा, मैंने वेजिटेबल्स को छू के देखा बट थोड़ी सी कच्ची थी, तो मैंने फिर से अगेन इसको पकने के लिए रख दिया पाँच मिनट के लिए। और हाँ, दस मिनट मैक्सिमम टाइम आपका दस टेन मिनट में आपका बहुत अच्छे से आ, सारी सब्जियाँ पक के तैयार हो जाती हैं। उसके बाद ईज़िली ये अपना जो आपका घोल है इसको डाल दीजिए। और जैसे मैंने बताया कि तीन मैंने पाउडर के, के पैकेट डाले हैं, तो तीन पाउडर के लिए तीन ग्लास पानी डालिएगा, यानी एक इसके लिए एक ग्लास पानी या तीन के लिए तीन ग्लास पानी, जिससे कि जो आपकी ग्रेवी होती है वो एकदम परफेक्ट बन के आती है, ना ज़्यादा पतली होती है ना ज़्यादा गाढ़ी होती है। क्योंकि थोड़ा सा जब ये रसा जब ये खौलने लगता है तो बहुत थिक भी हो जाता है। और जैसे कि आप देख रहे हैं मैं इसमें कैरेट बहुत चॉप छोटे छोटे काट रही हूँ, क्योंकि इसके साथ अब मंचूरियन बना है तो वेजिटेबल पुलाव तो बनना पॉसिबल ही है तो मैं इसके लिए वेजिटेबल्स बनाने, पुलाव बनाना चाहती थी, इसीलिए मैं जब तक वो सब्ज़ी पक रही थी, मैं तो फटाफट कुछ ना कुछ ये तैयारी कर लूँ, तब तक मैं सब्ज़ी जो बचा हुआ कैरेट था उसको मैं छोटा छोटा कट कर रही थी, उसमें मैंने मटर, कैरेट और थोड़ा सा कैप्सिकम डाल के, कोरिएंडर डाल के मैंने वेजिटेबल्स पुलाव बिल्कुल सिंपल सिंपल बना दिया था, ऑनियन डाल के बढ़िया सा। तो क्योंकि छोटे बच्चे थे तो मैंने कहा पता नहीं अगर उनको मंचूरियन थोड़ा स्पाइसी लगा तो वो वेजिटेबल पुलाव खाना बच्चे बहुत पसंद करते हैं। और मैंने बिल्कुल सादा पुलाव बनाया था, सिर्फ नमक डाल के, कोई भी उसमें मसाला ऐड नहीं किया था। अगर आप लोगों को उसकी रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मैं आपको वेजिटेबल पुलाव की रेसिपी भी ज़रूर बताऊंगी। तो जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि मेरी जो सब्जी थी सब्जियां थी सारी पक के रेडी हो गई हैं। तो अब मैंने उसमें डाल दिया था ये मेरा मंचूरियन का घोल, यानी मंचूरियन मसाला का जो मैंने घोल बनाया था, अब मैं उसको डालने जा रही हूँ। ये देखिएगा इस तरीके से मैंने डाल दिया था। और अब मैं उसमें ऐड करूँगी पानी, वन ग्लास। और बार बार जैसे आप पानी डालते जाएं तो उसको चलाते भी रहिएगा, जिससे आपको पता चले कि हाँ मुझे पानी कितना ऐड करना है। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, ग्लास का भी फ़र्क होता है, किसी की ग्लास छोटी होती है, किसी कोई ग्लास बड़ी होती है, तो उसके अकॉर्डिंग भी ये चीज़ काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। तो उसी के हिसाब से आप जैसे पानी ऐड कर रहे हैं तो थोड़ा सा रुक के ऐड करिए। आपको अगर लग रहा है कि मेरी ग्रेवी पतली है तो और डाल लीजिए, अगर नहीं है तो नहीं। और इस तरीके से देखिए जब रसे में जो आपने जो ग्रेवी बनाई उसमें वो जब ये खौलने लगे पानी का रसा, उसमें उबाल आ जाए, तब आप इसमें सारी बॉल्स डाल के और थोड़ा सा इसको खौला दीजिएगा, इससे आपका मंचूरियन बनके तैयार हो जाएगा। तो कैसी लगी वीडियो गाइस कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको वेजिटेबल पुलाव की रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और लाइक वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में। आई होप आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आई होगी guys. So bye bye guys. और हाँ, लास्ट का मैं भी जो दूँगी, ये मेरा मंचूरियन, ये मेरा वेजिटेबल पुलाव, और ऑब्वियसली संडे तो गाजर का हलवा।